बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my YouTube friend. तो जी फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं टीन एज बच्चियों के लिए बहुत ही stylishoutfit का toturial लेकर आई हूँ। और जैसा कि ये outfit शॉर्ट स्टाइल में ये मैंने तैयार किया है। अच्छा, मैं हमेशा जो है ना कपड़े की मुनासबत से जो है ना डिज़ाइनिंग करती हूँ। जैसा कि ये आप फैब्रिक देख रहे हैं कि प्रिंट के अंदर जो है ना ये सेल्फ़ डिज़ाइनिंग लाइनिंग में बनी हुई है और ये बहुत ही बारीक था, जिसके नीचे जो लाइनिंग या शमीज़ तो मस्ट थी। तो मैंने फिर इसको नए जो है ना स्टाइल के साथ जो है ना स्टिच किया था कि इसको ओपन टच देते हुए बहुत ही खूबसूरत सा जो है ना outfit तैयार किया, और जिसको बनाना तो बहुत ही सिंपल और इजी है, लेकिन पहनने में, कैरी करने में बहुत ही ये स्टाइलिश होगा। अच्छा, ये ऑलरेडी जो है ना डबल फोल्ड फैब्रिक है, जिसके ये मैं आप लोगों को बार पहले बता दूं कि ये ट्वेंटी सेवन डबल फोल्ड का ये ट्वेंटी सेवन है, अगर सिंगल होगा तो फिफ्टी फोर, यानी कि अगर ये डिज़ाइन आप लोग बना रही हैं तो उस कपड़े का बार जो है ना डेढ़ गज़ जो है ना होना चाहिए। अगर कम बार में होगा तो फिर आप कोई साइड पैनल या अंदर पैनल डाल के भी इस मेजरिंग को जो है ना पूरा कर सकती हैं। तो इसको ऑलरेडी फ्रंट और बैक को ये मैंने इस तरह फोल्ड करके रख लिया है। तो इधर जो है ना कटिंग आप लोगों ने समझनी है, अदरवाइज जो बनाना है बहुत ही सिंपल और इजी है। बस जस्ट आप लोगों ने कोई भी पार्ट स्किप नहीं करना। मैंने बहुत पहले ही बहुत ही जो है ना मेन चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर की हुई हैं। अच्छा, ये जो outfit है जैसा कि शॉर्ट स्टाइल में बना हुआ था, तो मैंने थर्टी सिक्स इंचज़ जो है ना इधर लंबाई लिया, जो कि तैयार होने के बाद थर्टी फोर इंचज़ आएगा। तो आपने भी अपनी हाइट के ही मुनासबत से है ना जो ये जो मेजरिंग है ले लेनी है। अब इसके जो फ्रंट और बैक को ये पार्ट को मैंने डिवाइड कर दिया दो पार्ट में। अच्छा, इधर जो है ना बैक की जो है ना बंद साइड, ये मैं आप लोगों को ये सारा जो है ना समझाऊंगी कटिंग का के स्टेप। ये मैंने फ़र्श पे बिछा लिया है ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ आए। अच्छा, ये देखें ना, ये जो है ना ओपन जैसा कि स्टाइल बनना है, तो ये जो ये बंद साइड है, ये बैक साइड, इस तरह ये फोल्डिंग जो साइड है ये बैक साइड होगी, और ये ओपन पार्ट है ना ये हमारा फ्रंट साइड होगा। और ओपन पार्ट को ना इधर जो है ना प्रिंटेड फैब्रिक होने की वजह से हाईलाइट नहीं हो रहा कि ऑलरेडी मैंने जहाँ पे एरर आया कि एक इंच तक जो ना फोल्ड जो करके ना बिछाया हुआ है। तो इधर सबसे पहले जितना तीरा है उसकी मार्किंग की है, उसके बाद ये एटीन इंचज़ रह रहा था, स्लीव की लंबाई आ रही थी, लेकिन मुझे ट्वेंटी चाहिए थी। बाद में जो है ना मैंने आगे दो इंच की पट्टी लगाते हुए तो बाजू की लंबाई पूरी कर ली थी। अब फोर्टीन इंचज़ पे जहाँ पे ये फिटिंग का मार्क आता है, ये मैंने एक मार्क लगाया है। अच्छा, आमतौर पे जो कमीज़ का जो है इस ड्रेस का जो है ना एट इंचज़ जो है ना फिटिंग होती है, लेकिन इधर मैंने टू इंच एक्स्ट्रा यानी कि टेन इंच पे मार्क लगाया है। तो आगे इधर जो नीचे ये जहाँ पे इंची टेप है, यहाँ पे जो स्लीव की जितनी मोहरी मैंने इधर फाइव इंच की जो है ना मोहरी रखते हुए, तो इधर से जो मार्किंग है जहाँ पे फिटिंग का मैंने मार्क लगाया है इसको यहाँ तक मिला लिया है।
अच्छा जी, ये जैसा कि ओपन स्टाइल में ये था तो इस frock का जो घेर है ज़्यादा नहीं रखना। इधर जो है ना थर्टीन सॉरी हाँ थर्टी इंचज़ तक जो है ना ये जो है ना इस frock का जो है ना घेर होगा, जो कि बिल्कुल मुनासिब है। तो इधर से मैंने फिफ्टीन इंचज़ पे जो है ना मार्क लगाते हुए तो अब इन मार्किंग को कुछ इस तरह आपस में मिलाते हुए अब इसी के मुताबिक जो है ना जस्ट ये कटिंग कर रही, कटिंग जो है बस इसकी जो है ना इतनी है। ये इसकी जो अब नीचे से ना तकरीबन दो इंच तक जो है ना ये हल्की सी जो है ना गलाई शेप मैंने नीचे से जो है ना इसकी दे दी है। अच्छा जी, इधर जो फ्रंट साइड है, ये जो ओपन साइड थी तो टेन इंचज़ तक जो मार्क लगाते हुए, ये नेक वाली साइड से ना ये मैंने टेन इंच तक जो है ना ये मार्क लगाते हुए तो इस पार्ट को जो है ना यहाँ तक जो मैंने ने ये कवर कर लिया है। तो बाद में जो है ना नीचे जो दामन वाली साइड से जो जो पार्ट के ओपन था यहाँ पे स्टिच लगाते हुए तो जहाँ मैंने टेन इंचज़ तक जो है ना बंद किया था, इधर से जो है ना दूसरी साइड पे ये मोड़ते हुए तो दूसरी साइड पे जो है ना इस स्टिच को ले जाके नीचे तक जो है ना इस स्टिच को जो है ना ख़त्म करेंगे। तो जी अब इसके बाद जो नेक के लिए ये मार्किंग करने लगी हूँ। हमेशा जब आप कोई नेक बनाती हैं कमीज़ पे तो उसकी ब्रॉडनेस का जितना, ये साढ़े तीन इंच मैंने इसकी जो है ना चौड़ाई ली है नेक की, तो ये लगाते हुए तो ये हल्का सा कट लगा लिया है। तो अब बैक साइड की भी जो कटिंग करनी है वो भी साढ़े तीन इंचज़ पे ही जो है ना मैंने मार्किंग करते हुए तो जो ये है ये बैक नेक की कटिंग कर ली है। और ये नेक जो है जैसा कि मैंने सीधी साइड पे उल्टा के बनाना था तो ये मैंने इसको आप पहले ही तैयार किया हुआ था, तो इसको जो है ना और साथ ही जो बैक साइड की जो नेक की पट्टी है ना वो मैंने लगा ली है। तो बाद में रैंडमली जिस तरह हम नेक ड्रेसेस के बनाते हैं ये उसी तरह तैयार करते हुए तो अब इसकी जो है ना किनारे की जो सिलाई है ये लगा ली है। और ये जो outfit है ये जो है ना बनाने में इंतहाई सिंपल है, इजी है। जैसा कि आप लोगों ने जो है ना इसकी कटिंग के स्टेप देखे हैं और स्टिचिंग के भी देख रहे हैं, और जो पहनने में कैरी करने में इंतहाई जो है ना ये स्टाइलिश सी इसकी जो ना लुक आएगी। तो अब ये जो तीरे वाली साइड है, जैसा कि इसके स्लीव्स दो सा, साथ ही कंबाइन थे, तो ये सिलाई लगाते हुए नीचे स्लीव तक जो है ना इस सिलाई को ले जाएंगे। तो आमतौर पर बच्चियों को ना हमेशा नई से नई चीज़ जो है ना वो कहते हैं कि हम कैरी करें। तो अगर आप लोग भी ये स्टाइल बनाते हैं तो आपकी जो बच्चियाँ ना बहुत ज़्यादा जो है ना खुश हो जाएंगी। अच्छा, अब ये जो आगे स्लीव के जो कफ हैं उसके लिए ये मैं ढाई ढाई चौड़ी जो है ना पट्टी ली है और अब इनको इनविजिबल स्टिच के साथ ही जो है ना ये मैं स्लीव के साथ जो है इस तरह ये अटैच कर रही हूँ।
तो अगर आप लोग फ़र्स्ट टाइम मेरे चैनल पे तशरीफ़ लाए हैं या या मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसी तरह के जो है ना stylishoutfit के लिए या लेटेस्ट डिज़ाइनिंग के लिए मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो जी ये जो ये कफ के आगे है ना स्टिच लगाई है, अब जो दूसरे जो है ना स्लीव के भी ये स्ट्रिप लगाते हैं इसको कुछ इस तरह ये सीधा कर लेंगे और बाद में जो है ना प्रेस लगा के तो अब जैसा कि फाइव इंचज़ तक जो है ना ये स्लीव की मोहरी की ये सिलाई लगाते हुए तो अब ये जो सिलाई है इसको नीचे जो है ना दामन तक ले जाएंगे। तो बाद में जो है ना दूसरी साइड पे भी इसी तरह सिलाई लगा ली थी और नीचे जो है ना ये मैंने ब्लैक कलर की लेस लगा ली है और ऊपर जो है ना आप लोगों को ये ज्वेलरी स्टाइल में जो है ना ये बटन मैंने ऊपर ये नेक वाली साइड पे जो है ना लगा लिए थे और ये जो इसकी जो शमीज़ है वो सेपरेट से मैंने जो है ना स्टिच कर ली थी और जब इसको कैरी करेंगे तो ये इस तरह जो है ना इसकी जो है ना लुक आएगी और ये बहुत ही खूबसूरत जो है ना stylishoutfit बना था। तो आप भी लाजमी जो है ना ये डिज़ाइन ट्राई कीजिएगा। और ये आ, इसके नीचे जो है ना मैंने सिंपल ही जो है ना कोई मैंने कोई ज़्यादा डिज़ाइनिंग नहीं की, आ, सिंपल स्टाइल में जो है ना ये पैंट ट्राउज़र ये तैयार किया था। तो हालांकि ये जो है ना देखने में सिंपल सी चीज़ लगे, लेकिन जब कैरी करेंगे तो बहुत ही जो है ना इसके स्टाइलिश सी लुक आएगी। तो अगर आप लोगों को भी ये डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दें और मज़ीद इसी तरह की जो है ना डिफरेंट और यूनिक डिज़ाइन डिज़ाइनिंग ideas के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।